बारिश में काली गोरी बहू का बंटवारा। सुना है जिस घर में एक काली और दूसरी गोरी बहू हो, वहां तो दिन रात महाभारत होती रहती है और इस बीच सास भी किसी एक से प्यार करती है, पर यहाँ सास दोनों से प्यार करती है। ऐसा ही कुछ इस कहानी में भी है, जहां बड़ी बहू दिव्या काली है और छोटी बहू अनीता गोरी है। शुरू से ही उनमें झगड़ा बना रहता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, दोनों बहू एक ही बाथरूम में कपड़े धो रही थी। जल्दी से वॉशिंग मशीन में मेरे कपड़े धुल जाए तो मैं आराम से सोना चाहती हूँ, बहुत थक गई हूँ। ओहो, इतनी देर से कपड़े धो रही हूँ, लेकिन ये गंदी जीन्स साफ ही नहीं हो रही है। सुनो अनीता, तुम अपनी वॉशिंग मशीन में मेरे चार पांच कपड़े धो दो। छह तो मैं धो ही चुकी हूँ। क्यों? ये मेरी मशीन है, मैं दहेज में लेकर आई हूँ, आपको क्यों दूँ? पता चले आपके छूने से मेरी गोरी सी सफेद मशीन भी जंग पकड़कर काली हो गई है। अनीता, तुम हमेशा घूम फिर कर मेरे काले चेहरे पर ही क्यों आ जाती हो? चौबीस घंटे मुझे आपकी बदसूरत सी काली शक्ल देखनी पड़ती है। मैं कपड़े धो रही थी तो आपको भी इसी वक्त कपड़े धोना जरूरी था, है? और मेरे आने से पहले तो वॉशिंग मशीन नहीं थी, जैसे पहले धोती थी हाथ से वैसे ही अब भी कर लो। मशीन से अपने कपड़े धोने के बाद अनीता वहां से चली जाती है और अपने गोरे रंग रूप को निखारने के लिए उपटन लगाकर एसी में रेस्ट करती है। कुछ देर बाद उठ जाती है। ओह, क्या गजब की नींद आई है। फेस वॉश कर लेती हूँ, एकदम फ्रेश फील होगा। उसके बाद भूख लग रही है, खाना खाऊंगी। अनीता अपना फेस वॉश करके रसोई में कुछ खाने के लिए ढूंढती है तो उसे कुछ नहीं मिलता और दिव्या गैस पर आलू के परांठे बना रही होती है। अरे राम, मुझे बहुत जोर से भूख लग रही है, क्या करूं? तुम्हें भूख लग रही है तो अनीता परांठा खा लो ना, मैं तो बना ही रही हूँ। नो thanks, मुझे आपके काले हाथों से बने आलू के परांठे खाने का कोई शौक नहीं है, मैं खुद से बना लूंगी। जल्दी से गैस को खाली कर दीजिए। माफ करना, अभी उन्हें बहुत भूख लग रही है, इसलिए मुझे टाइम लगेगा। तुम्हें तो मेरे हाथ का खाना नहीं है, तो सब्र करो। सब्र सब्र my foot. माँ जी, माँ जी इधर आइए। ये सुनकर सावित्री रसोई में आ जाती है। क्या हुआ? एक दिन ऐसा नहीं जाता जब तुम दोनों ने मुझे आवाज न लगाई हो। अब क्या हो गया? माँ जी, मुझे बहुत भूख लग रही है और ये गैस के पास से हिलने का नाम ही नहीं ले रही है। माँ जी, मैं उनका खाना बना रही हूँ, थोड़ी देर में बन जाएगा। फिर भी देवरानी जी को चैन नहीं है। मैंने बोला भी कि ये खा लो तो ये मुझे बार बार हमेशा की तरह काली बोल रही है और मेरे हाथ का बना भी कुछ नहीं खाना चाहती। ओहो, तो तुम दोनों कब तक इसी छोटी मोटी बातों पर लड़ती रहोगी? देवरानी जेठानी की तरह क्यों नहीं रहती? ये काला गोरा लाना बीच में जरूरी है। माँ जी, मैं तो ऐसी बातें करती नहीं हूँ, लेकिन अनीता ही नहीं मानती तो मैं क्या करूँ?
ऐसे ही वक्त गुजरता है। छह साल बाद दोनों की बेटी होती है। दिव्या की बेटी आरुषि उसी की तरह काली थी और अनीता की बेटी शिखा उसी की तरह गोरी थी। सास तो दोनों को बहुत प्यार करती थी और दोनों बहनें भी आपस में एक दूसरे से प्यार करती थी, एक दूसरे के साथ खेलती थी। लेकिन देवरानी जेठानी की नोकझोंक अभी खत्म नहीं होती है और सावन की बारिश की वजह से घर की दीवार में सीलन आ जाती है और छत से पानी टपकने लगता है। एक दिन गोरी बहू अपने मुंह पर फेस पैक लगा रही थी तो छत से उसके चेहरे पर पानी टपकता है। ओहो, छत से पानी कैसे आ रहा है? समझ गई, काली जेठानी की काली बेटी छत पर कूदती रहती है इसी साइड, इसीलिए तो पानी आ रहा है यहाँ से। अभी बताती हूँ इन्हें। दूसरी तरफ दिव्या ने अपने पति और बेटी के लिए गैस पर दाल चावल चढ़ाकर रखे थे जो कि अब तक बने नहीं, इसीलिए दिव्या को भी गुस्सा आ जाता है। एक घंटे पहले मैंने दाल चावल बनाने के लिए रखे थे, जरूर उस गोरी देवरानी ने ही जलन के मारे गैस पर से मेरा कुकर हटा दिया होगा और अपना खाना बनाने के लिए रख दिया होगा। अब मैं उसे छोड़ूंगी नहीं, बस बहुत हो गया। हर बार मैं ही एडजस्ट नहीं कर सकती। ऊपर से मेरे कमरे में बारिश का पानी आ रहा है। अपनी बेटी को तो समझाती नहीं, इतना कूदती रहती है। दोनों एक दूसरे से मिलने ही आ रही थी कि टक्कर खाकर जमीन पर धड़ाम से गिरती हैं। आह मेरा सर, ओ my God! कर लो मैया जेठानी जी, आपको देखकर चलना नहीं आता क्या? और आप जानती भी हैं आपकी काली बेटी की वजह से मेरे कमरे में पानी आ रहा है। मेरे कमरे के ऊपर ही छत पर आपकी बेटी कूदती रहती है। हाँ तो तुम्हारे कमरे में पानी नहीं है, मेरे कमरे की भी दीवार में सीलन आ गई है और छत से पानी टपक रहा है, क्योंकि तुम्हारी बेटी भी नाचती रहती है। अपनी बेटी को अपने कमरे में कुदाती। मैं रसोई में खाना बनाने रखा था, तुमने कुकर भी हटा दिया। हाँ तो मेरी बेटी ने मेरे से पास्ता बनाने को कहा था। मेरा घर है, मेरी भी रसोई है, मेरी गैस है, तो मैं भी खाना बनाऊंगी ना। हमेशा आपका और आपकी बेटी का ही हक नहीं चलेगा हर जगह। ठीक है तो फिर बंटवारा ही कर लेती हैं, अपना अलग अलग बनाकर खाएंगे ना, ऐसे झंझट होगा और ना ही चिक चिक। बिल्कुल, अब तो मैं भी बंटवारा चाहती हूँ। माँ जी, माँ जी इधर आइए, मुझे इस घर का बंटवारा चाहिए। दोनों काली गोरी बहू का शोर सुनकर सास फिर आती हैं। अब क्या तुम दोनों बहुओं को तकलीफ हो गई है? मुझे बुलाती तो ऐसे हो जैसे मैं जज साहब हूँ, लेकिन फिर भी सारे फैसले खुद करते हैं। हाँ माँ जी, फैसला हो गया है, हमें इस घर का बंटवारा चाहिए दोनों को। कभी भी ये बाथरूम में मुझसे मेरे दहेज की वॉशिंग मशीन मांगती है तो कभी खाना बनाने नहीं देती, हमेशा इनका राज नहीं चलेगा। हाँ माँ जी, मैं भी यही कहना चाहती हूँ कि मेरा खाना बनने नहीं देती है, कभी छत से मेरे कपड़े हटाकर अपने सुखा लेती है। बंटवारा कर दीजिए ताकि सब अलग अलग हो। ऊपर से बारिश की मरम्मत भी करवानी पड़ेगी अब अपने कमरे की। अरे तुम दोनों कम से कम अपनी बच्ची के बारे में तो सोचो, वो अलग कैसे रहेंगी? दोनों बहनें एक दूसरे के साथ रहती हैं, जब उन दोनों में काली और गोरेपन का बैर नहीं तो तुम क्यों करती हो?
माँ जी, वो दोनों बच्चे हैं, लेकिन हमें समझ है और हम बड़े हैं। बस बंटवारा हो गया तो हो गया। ठीक है, कर लो अपने मन की मर्ज़ी और बारिश में बंटवारा। दोनों बहुएँ अपनी बेटी और पतियों को बंटवारे की खबर बता देती हैं और घर में दोनों बहू के बंटवारे के बीच एक रस्सी लग जाती है, जिससे कोई किसी के हिस्से में नहीं आ सकता। दोनों माएँ अपनी बेटियों को ढूंढ रही थी और दोनों की बेटी घर के एक हिस्से में खेल रही थी। अरे तुझे पता नहीं है, ये वाला खेल भी मुझे बताना पड़ेगा। देख उंगली रख, मैं बोलूँगी चिड़िया उड़ तो उड़ा देना। ठीक है ठीक है, मुझे आ गया, मैं बोलूँगी चिड़िया उड़ी। उड़ी, कपड़े उड़े उड़े, भैंस उड़ी उड़ी। आउट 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 शिखा तो आउट हो गई, तूने ही मुझे गेम सिखाया तो ही भूल गई। <laughs> दोनों बच्चे कितनी खुश हैं और उनकी माएँ डंकनी हो गई हैं, समझती ही नहीं है। चल ठीक है, मैं आउट, बारिश में नहाने चलती है। दोनों बहनें एक साथ बारिश में नहाने लगती हैं और दोनों की माँ उन्हें ढूंढते हुए पहुँच जाती हैं। नालायक छोटी बहन के साथ क्या कर रही है? मना किया था ना मैंने कि अब तो इसके साथ नहीं खेलेगी और ना हमें उनके हिस्से में जाना है। फिर भी शिखा, मैंने भी तुझको समझाया था ना कि ये हमारे हिस्से में नहीं आएगी, हम इसके हिस्से में ना ही जाएँगे। छत पर भी बंटवारा हो रखा है, तुझे दिखाई नहीं देता? अपनी काली बहन के साथ मत रहे, वरना तू भी काली हो जाएगी। मम्मी, अब ये कैसी बातें कर रही हो? वो मेरी बहन है, हम दोनों रोज साथ में खेलते हैं और बंटवारा आप दोनों के बीच हुआ है, हम दोनों के बीच नहीं, हम तो खेलेंगे यहाँ पर। हाँ मम्मी, और मैं भी खेलूँगी अपनी बहन के साथ। दोनों बहनें वहाँ से भाग जाती हैं। ये लड़की भी ना समझती नहीं है। हाँ तो समझा के रखो ना। एक तो पैसे लगवा दिए मरम्मत करवाने में, फिर से आपकी बेटी मेरे पाले में नहीं आनी चाहिए। ये सुनकर दोनों एक दूसरे को मुँह चिढ़ाकर चली जाती हैं। दोनों काली गोरी बहू अपनी बेटियों को एक दूसरे के साथ खेलने के लिए बहुत मना करती हैं, लेकिन वो दोनों मानती कहाँ हैं। कुछ दिनों बाद बारिश के पानी खिड़की से घर में आ जाता है, जिससे दोनों में साफ़ सफ़ाई के लिए लड़ाई होने लगती है। अरे ओ काली जी ठानी जी, अपनी खिड़की को बंद कर लो, आपकी वजह से मेरे हिस्से में पानी आ रहा है। हाँ तो मैंने डाला है क्या? अब ये बंटवारा हो गया है तो अपने हिस्से का खुद साफ़ करो। तुम्हारे हिस्से की सीढ़ियाँ मेरी तरफ़ पानी आ रहा है उनसे। मैंने कुछ बोला? हाँ आप बोलने का ही इंतज़ार कर रही थी और देखो कैसे सुना दिया। मुझे नहीं पता, आप यहाँ आकर साफ़ करो। मैं क्यों तुम्हारे हिस्से में आकर साफ़ करूँ? तुम्हारे हिस्से कभी पानी मेरे हिस्से में आ रहा है, तुम आकर साफ़ करो।
ओहो, इन दोनों में फिर से बहस शुरू हो गई। भैया, हम यहाँ से चलते हैं अपने अपने काम पर, इनका तो सालों से है।
दोनों के पति बारिश में एक साथ ऑफ़िस चले जाते हैं और दोनों की बेटी उन दोनों की बहस देखती हैं। लगता है हम दोनों की मम्मी यूँ ही लड़ती रहेंगी, हम ही ये साफ़ कर लेते हैं। हाँ। दोनों की छोटी छोटी बेटियाँ सीढ़ियों और खिड़की से आए पानी को साफ़ करने लगती हैं कि फिसलकर सर में चोट लगा लेती हैं और धड़ाम की आवाज़ आती है। शिखा, शिखा मेरी बच्ची, माँ जी माँ जी देखना, आरुषि को क्या हो गया? नहीं माँ जी, पहले इधर आओ और मेरी बेटी को अस्पताल लेकर चलिए। नहीं माँ जी, पहले मेरी बेटी को अस्पताल लेकर चलिए। बस करो तुम दोनों, बहुत हो गया। तुम दोनों को समझ नहीं आता कि तुम्हारी बेटियां एक दूसरे से अलग नहीं रह सकती और तुम दोनों से ज्यादा समझदार हैं। तुम्हारी लड़ाई को खत्म करने के लिए अब वो खुद की सफाई करने लग गई और दोनों गिर पड़ी। अब कम से कम हॉस्पिटल तो साथ ले चलो और बंद करो इस बंटवारे के नाटक को। सही बोला माँ जी आपने, हम दोनों का ऐसे नहीं करना चाहिए था, वरना हमारी बेटियों के साथ ऐसा नहीं होता। मेरी भी गलती है माँ जी, मुझे माफ कर दो। अनीता, सबसे पहले मैंने ही बंटवारे की बात बोली, मुझे समझना चाहिए था। मेरी भी गलती है दीदी, माफ कर दीजिए, मैं बार बार आपको काली काली बोलती थी। मांग लेना एक दूसरे से माफी। अब चलो मेरी पोतियों को लेकर। सावित्री और दोनों की माँ दोनों बच्चियों को अस्पताल लेकर पहुंचती हैं, जहां दोनों कुछ देर बाद होश में आ जाती हैं। दोनों बहुओं को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो बंटवारे की लकीर बीच में से हटा देती हैं और सब एक साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं। दोस्तों, इस कहानी से आपको ये तो समझ आ ही गया होगा कि बड़े आपस में बंटवारे को लेकर कितनी भी नफरत करें, लेकिन बच्चों में ये चीज कभी नहीं आ पाती, क्योंकि उनका मन नरम सौंदर्य होता है।